नमस्कार, मेरा नाम है dr puru dhawan और आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से एक paralysis का पेशेंट ये छोटे से हल्के से वेट का यूज़ करते हुए अपनी लेग की पावर को बढ़ा सकता है। अक्सर हम paralysis पेशेंट में देखते हैं कि पेशेंट के पास चलने की ताकत कम होती है। पेशेंट जब चलता है तो अक्सर पैर को घुमा के रखता है या उस पर पूरा वजन नहीं डालता और वो limp करता हुआ चलता है। मगर अगर हम इसी paralysis वाली साइड में लेग में पावर डालते हैं तो पेशेंट का चलना बहुत आसान हो जाता है। उसके बहुत सारे तरीके होते हैं और अक्सर मैं जोर देता हूँ कि आप पैर को अगर ठीक करना चाहते हो तो आप कोशिश करो कि आप मैक्सिमम चलो, मगर उसमें हमें ध्यान क्या रखना होता है कि हम जिस तरह से चाल रखेंगे, जिस तरह से हम आप भी पैर रखेंगे ठीक एक्सरसाइज के टाइम, वही हमारी हैबिट बन जाती है, वही हमारी चाल बन जाती है। तो पहला ध्यान आपने क्या रखना है कि पैर को घुमा के रखने की कोशिश नहीं करनी, एक पैर के आगे दूसरे पैर को लगा के चलने की कोशिश करनी है। पर ये जितना आसान मेरे लिए है उतना आसान एक paralysis के पेशेंट के लिए बिल्कुल भी नहीं होता। इसमें छोटी-छोटी एक्सरसाइजेज होती हैं, उसको भी समझने की ज़रूरत है। उसके लिए आज मैं लेकर आया हूँ ये वेट। तो आपने क्या करना है, इस वेट को लेना है, अपने paralysis वाली साइड पे पैर पे इसको बांध लेना है। अब इस वेट को बांधने के बाद इस पैर को उठाना पहले से मुश्किल हो जाएगा, ऑब्वियस सी बात है। अब हमने क्या करना है, अपने सामने एक चेयर रखनी है। आप इस चेयर की जगह किसी भी ग्रिल का, रेलिंग का आप हेल्प ले सकते हो। उसके बाद आपने कोशिश करनी है कि अपनी बॉडी को, वेट को उस पर डालकर आपने अपने सिर्फ नी की ये मूवमेंट करनी है, सिर्फ उठाने की कोशिश करनी है, वो भी सीधा। क्योंकि जब हम चलते हैं तो हमारी कई सारी मूवमेंट एक साथ होती हैं। पहला है घुटने का मुड़ना, पैर का आगे बढ़ना, फिर उसे ज़मीन पे रखना। उसमें एक मूवमेंट है पैर का ऊपर उठना, घुटने की ये वाली मूवमेंट। अगर आपकी ये वाली मूवमेंट नहीं होगी तो अक्सर आप पैर घुमा के रखोगे, मगर अगर आपका घुटना ये चलना शुरू कर जाता है तो आपको आगे बढ़ने में बहुत आसानी होती है। तो इसी तरह से हम इसकी हेल्प से यही एक्सरसाइज, यही मूवमेंट की एक्सरसाइज करेंगे, जिससे हम पैर को इस तरह से उठाने की कोशिश करेंगे। आप थोड़ा सा उठा पाओगे, पर जब आप रोज़ प्रैक्टिस करोगे तो देखोगे कि आपकी जो नी की मूवमेंट है, आपकी घुटने की जो मूवमेंट है वो अच्छी होने लग गई है। इसको अपने 90 डिग्री तक लेके जाना है, यानी ये आपका, ये जो आपकी थाई है ये आपकी बॉडी के साथ 90 डिग्री का एंगल बनाए और यहाँ पर भी आपका 90 डिग्री का एंगल बनना चाहिए। अगर ये एंगल्स हमारे बनने शुरू हो जाते हैं, यानी हमारे लेग में इतनी इंप्रूवमेंट आ गई है कि अब हमें limp करके नहीं चलना पड़ेगा, हमें पैर घुमा के नहीं चलना पड़ेगा, हम पैर को उठा के आगे बड़े आराम से रख पाएंगे। तो दिन में आप इसको 10 मिनट सुबह, 10 मिनट शाम करेंगे, ये सफिशिएंट रहता है, इससे ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप 10 मिनट नहीं भी कर पा रहे, अगर आप 2 मिनट कर पा रहे हैं, 2.5 मिनट कर पा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, धीरे धीरे टाइम अपने आप बढ़ जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ इस छोटी सी एक्सरसाइज की हेल्प से आप अपने लेग में पावर लेकर आ सकते हैं। चलने में जो आपको दिक्कत होती है, वेट आप बना नहीं पाते, बैलेंस बनाने में दिक्कत होती है, उसको आप बेटर कर सकते हैं। अब इसी के साथ आप सभी से मैं चलने की आज्ञा चाहूँगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।